Pakistan पर विदेश मंत्री s jayshankar का बहुत बड़ा बयान आ गया है।
मैं सख्त परेशान हूँ।
I think the era of uninterrupted dialogue with Pakistan is over. Actions have consequences.
Pakistan के साथ बातचीत का समय खत्म हो चुका है।
उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान के साथ जो हमारा अनइंटरप्टेड डायलॉग जो है वो खत्म हो गया।
पाकिस्तान के हर एक्शन का जवाब हम देंगे।
जब उनका दिल करता है, जैसे उनका दिल करता है, वो आपको रिस्पॉन्ड कर लेते हैं और वो आपके बारे में बयान दे देते हैं।
अगर देखा जाए इस टाइम इंडिया स्टेबल भी है, इंडिया की इकॉनमी भी बेहतर है, इंडिया के रिलेशंस दूसरे बड़े कंट्री के साथ भी अच्छे हैं।
आपने चाइना की न्यूज़पेपर या उसके आपने मीडिया पे सुनी है खबरें कि वो क्या कह रहे हैं कि दुनिया में अगर चाइना को कोई टक्कर दे सकता है डिफेंस सिस्टम में तो वो हिंदुस्तान।
डिफेंस में, जबकि पाकिस्तान स्टेबल भी नहीं, इकॉनमी भी बेहतर नहीं, लेकिन फिर भी हम लोग क्यों नहीं इंडिया के साथ अपने तल्लुकात बेहतर करना चाहते?
लेकिन पाकिस्तान से कभी किसी ने बयान नहीं दिया। मेरी, मेरी ये जिसे कहते हैं ना एक नादान सोच में ये सब कुछ नहीं आ रहा।
हमारे तल्लुकात अपने नेबर्स कंट्री, चाहे इंडिया हो चाहे अफगानिस्तान हो, डे बाय डे क्यों ख़राब हो रहे हैं? हमारी फॉरेन पॉलिसीज़ में क्या फ़र्क है, इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में क्या फ़र्क है?
वो कहते हैं जी एक्शंस के कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, अगर मींस के पाकिस्तान अगर कुछ कराएगा तो हम उसका जवाब देंगे।
Era of uninterrupted dialogue with Pakistan is over. Actions have consequences. And insofar as Jammu and Kashmir is, uh, is concerned, I think 370 is done. So the issue today is what kind of relationship can we possibly contemplate, uh, with Pakistan.
Pakistan का भी जिक्र किया है। एक बुक बेसिकली स्ट्रेटेजिक कनंड्रम जो है वो एक, अ, हुई है, अ, इंडिया पब्लिश हुई थी, तो उस पे उन्होंने पाकिस्तान का भी जिक्र किया। वो बड़ा इंटरेस्टिंग जिक्र किया। उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान के साथ जो हमारा अनइंटरप्टेड डायलॉग जो है कि हमने करना ही करना है, डायलॉग इंटरप्ट अनइंटरप्टेड करें होना, वो ख़त्म हो गया। ठीक है जी। मैं सख्त परेशान हूँ पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस की तरफ से। देखिए जो बाबू होते हैं ना, आई मीट एम्बेसडर से हम मिलते रहते हैं, डिप्लोमेट से मिलते रहते हैं, ये कुछ नहीं बोलते, ये वही बोलते हैं जो इनको हुकूमत कहती है। इन इनकी अपनी कोई जुबान नहीं होती। हुकूमत इनको जितना कॉन्फिडेंस, देखिए dr Jayshankar जिस टोन एंड टैनर में बात करता है ना, ये modi साहब और बीजेपी और इंडिया का कॉन्फिडेंस दिया हुआ कॉन्फिडेंस है। अगर modi साहब बीजेपी और इंडिया ये कॉन्फिडेंस ना दे dr Jayshankar को, dr Jayshankar इस तरह बात करे कि आपको लगे गल ही नहीं करता। It's so simple.
सो हमारा फॉरेन मिनिस्टर साहब जो हैं, जिनका ज़्यादा ध्यान ये है कि वज़ीर आज़म हाउस में क्या हो रहा है, मेरा ध्यान ਉੱਥੇ ਛਾਈ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਜ਼ਰਾ ਪਤਾ तो करो। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਉੱਥੇ ਹੋਵੇ, उनको इन चीज़ों से गर्ज है कि इंडिया क्या कह रहा है। आप देखें, एक तो अटेंशन डाइवर्ट भी करनी होती है आपने बहुत सारी, आप you need to speak after prime minister, the most important person is the foreign minister. बोलो, टका के बोलो। अगर आप बोल नहीं रहे तो ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ? रोज Dr Jayshankar की इंटरेक्शन होती है, रोज रोज, ठीक है, रोज इंटरेक्शन होती है, ये नहीं कि इंटरेक्शन नहीं होती। वो कहते हैं जी पाकिस्तान के साथ इरा ऑफ अनइंटरप्टेड डायलॉग खत्म हो गया, एक्शंस के कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, अगर मींस के पाकिस्तान अगर कुछ कराएगा तो हम उसका जवाब देंगे। जाहिर बात है, अगर कश्मीर में कुछ होगा, वो कह रहे हैं हम जवाब देंगे, तो ज़ाहिर गल है पाकिस्तान ने भी ਅੱਗੋਂ ये तो नहीं कहना थैंक यू आपने हमें जवाब दे दिया। कश्मीरियों ने अगर कुछ किया और पाकिस्तान ये थोड़ी कहेगा कि हाँ जी हमने थैंक यू आपने हमें छह गोले मारे हैं, very thank you very much, we appreciate, आपकी एयरफोर्स बहुत अच्छी है। ज़ाहिर बात है इंडिया छः इंडिया छः मारेगा, पाकिस्तान अठारह मारेगा, सिंपल। इसमें कोई वो ढकी छुपी बात भी नहीं है और होना भी ऐसे ही चाहिए। That's how nations need to respond. ठीक है जी, इंडिया कहता है जी अब हम पैसिव नहीं, अब हम एक्टिव हैं। इवेंट्स जो है वो जिसे कहते हैं ना पॉजिटिव या नेगेटिव, जो भी डायरेक्शन होगी उनकी होगी, ठीक है, जैसे भी डायरेक्शन होगी हम उस पर रिस्पॉन्ड करेंगे। कॉन्फिडेंस, ये कॉन्फिडेंस है उसका होना चाहिए। They need to work for their country, अपनी गवर्नमेंट में बात करनी चाहिए। Dr Jayshankar तो ਬੜੀ ਗੱਲ कर रहे हैं, लेकिन इसहाक डार साहब जो है ना, मैंने बताया ना, उनको ज़्यादातर ध्यान प्राइम मिनिस्टर हाउस की तरफ होता है। शायद वो ये महसूस कर रहे होते हैं कि आई विश कि अगर यही वज़ीर आज़म बनना था तो फिर मैं ही बन जाता, या फिर ये है कि उनको वज़ीर खारजा बना दिया गया बिकॉज वज़ीर खारजा is the most active important position after prime minister. Other than that he may not have those credentials. A foreign minister should be eloquent in English, must have an experience of foreign policy. He should have been a diplomat, full support of the government होनी चाहिए, एक टेक्नोक्रेट होना चाहिए, खिंच के रख दो, कहानी सुनानी आनी चाहिए, and he must be a strong advocate of the country. ठीक है, फॉरेन ऑफिस वाले हमारे दोस्त बताते हैं, कभी कभी उनसे पूछते हैं, मैं सुनाए फॉरेन मिनिस्टर कैसे हैं, वो कहते हैं फॉरेन मिनिस्टर साहब ज़्यादा ध्यान इकॉनमी ਤੇ ਹੁੰਦਾ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ हैं। He speaks more about economy, ज़्यादातर इकॉनमी ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। बहरहाल चले, बिकॉज वो रहे हैं, वो रहे हैं, वो बिजनेस बुजनेस ही करते रहे हैं वो आज तक, तो उन्होंने कहा चलो ठीक है मैं इकॉनमी की ਗੱਲਾਂ कर लेना। ये है सिचुएशन। आज इंडिया कहता है कि मैं।
दीवार लाती, मैंने बर्लिन दीवार बर्लिन दीवार चुक दी, बर्लिन वॉल बना दी है पाकिस्तान इंडिया बॉर्डर के ऊपर। उसकी तरफ मुझे नहीं पता उधर क्या हो रहा है, मुझे नहीं, मैं नहीं उधर से जाता, मैं नहीं उनको जानता वो कौन है, क्या कर रहे हैं और वो क्या करना चाहते हैं, ठीक है। बहरहाल अब सिस्टमिक कंपल्शंस और तरह की हैं, वो नहीं है कंपल्शन। अब चाइना इस बड़ा बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, ठीक है जी, उसने अपने इंडियन ओशन में एक्सेस बढ़ा दी, इंडियन ओशन के अंदर जितने भी ममालिक थे उन तक पहुंच गया, और अपनी नेवल कैपेबिलिटी चाइना ने बड़ी बड़ी बना दी। यही वजह कि इंडिया को अब न्यूक्लियर ट्राइड श्राइड और इस पर भी फोकस करना पड़ रहा है। बहरहाल ये जो इंडिया चाइना मैरीटाइम एक्सरसाइजेज कर रहा है, जिबूती में अपनी बेस बना ली, श्रीलंका में हम्बनटोटा पोर्ट थी, साइंटिफिक शिप जो है वो इंडियन ओशन के अंदर आ रही हैं, इंडियन ओशन बेड में घूम रही हैं, ठीक है जी। तो वो जो सिक्योरिटी आर्किटेक्चर इंडिया क्रिएट करना चाहता है या उनके दिमाग में है उसको, और जो इसकी इंस्टीट्यूशनलाइजेशन इंडिया चाहता है उसको वो इंडियन ओशन रीजन में काउंटर करना चाहता है।
वो खामी तो नहीं मैं निकाल सकता। मैं आपको बताता हूँ, मैं कुछ अर्सा पहले एक यूनिवर्सिटी में गया, वहाँ पे एक सेमिनार था, वहाँ पे मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स जो हैं, ये कुछ साल पहले की बात है, वो चाहते थे कि ये जो इंडिया हमारे साथ कर रहा है या हमारे दरमियान और उसके दरमियान जो क्लैश चलता है वो मतलब उसको एग्जीक्यूट किया जाए। लेकिन ये रिसेंटली मैं उसी यूनिवर्सिटी में गया हूँ, वो एक जनरेशन है वो ख़त्म हो रही है, अगली जनरेशन जो आ रही है वो कहती है हमने क्यों लड़ना इंडिया से, हमें क्या वजह लड़ने की, हम क्यों लड़ें उनसे।
लोग इस पॉइंट पे पॉइंट के ऊपर ना वो भी करते हैं कि जी आप इंडिया की फेवर कर रहे हो, इंडिया ये कर रहा है वो कर रहा है। भाई ये बता दें सर, आप चार जंगें तीन जंगें तो हमने प्रॉपर कश्मीर के नाम पे लड़ी हैं, कोई एक फ़ायदा हुआ हो तो वो मुझे बताएं, फिर हम आगे जंग लड़ लें, हमें अगर फ़ायदा हुआ है तो
मैं मैं जंग से दुनिया में किसी को कोई फ़ायदा नहीं है।
अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद, जय हिंद।
लेकिन फिर भी हम भाग भाग के कहते हैं जी हम जंग कर देंगे, हम ये कर देंगे।
हम में से अब हमारी राय जो है, हमारी आवाम की जो राय है वो बहुत चेंज हो गई है। अब आवाम जंग नहीं चाहती भाई।